रस्किन बॉंड बच्चों आप सभी ने बच्चों की फिल्म दब्लू अम्रेला जरूर देखी होगी क्या आप इस फिल्म के लेखक को जानते हैं? जी हाँ इनका नाम है रस्किन बॉंड बाल साहित्ते में बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने वाले रस्किन बॉंड का जन 19 मई 1934 को कसौली सोलन हिमाचल प्रदेश में हुआ इनकी परवरिष शिमला, जामनगर, मसूरी, देहरादून तथा लंदन में हुई वे अंग्रेजी मूल के भारतिय लेखक हैं इनकी रचनाओं में पहाड तथा हिमाले की अमिट छाप दिखाई देती है उनकी लिखी कहानियों पर बहुत सी फिल्में बनी हैं जिन में से साथ खून माफ जुनून लोगप्रिये हुई उन्हें 1992 में भारत सरकार द्वारा साहित्ते अकादमी अवोर्ड से 1999 में पद्मश्री से तथा 2014 में पद्मभूशन से भी सम्मानित किया गया उनकी अनेकों रचनाओं में से कुछ है An Island of Trees, A Town Called Dehra, Funny Side Up, or Tigers Forever